हेलो स्टूडेंट्स, देखिए हम लोग बात करेंगे कार्य फलन या dehli urja के बारे में। हम ये समझेंगे कि work function या threshold energy होती क्या है, ठीक है, ये चीज़ हम समझेंगे। देखिए अगर हम बात करें work function या, अ, threshold energy की, तो ये किसी मेटल की प्रॉपर्टी होती है। किसकी प्रॉपर्टी होती है? किसी मेटल की प्रॉपर्टी होती है। जैसे मान लीजिए कि ये कोई मेटल है और यहाँ से अगर अपने को इलेक्ट्रॉन इजेक्ट करवाना है, निकलवाना है, तो सबसे पहले हमें ये पता करना होगा कि इसको कितनी एनर्जी प्रोवाइड करनी पड़ेगी कम से कम। तो कम से कम इसकी, इसके पास कितनी, मतलब इसको कितनी एनर्जी प्रोवाइड करनी पड़ेगी, उसी को हम बोलेंगे, अ, कार्य फलन या dehli urja। लेकिन होता क्या है कि ये होती है मेटल की प्रॉपर्टी। पहले हम मेटल की प्रॉपर्टी को देखते हैं, ठीक है। यहाँ पर अगर बात करें तो इसका किसी भी मेटल का जो कार्य फलन यानी work function होता है, फाई या डब्ल्यू से डिनोट कर सकते हैं फाई। अब मेरी बात समझिए, जैसे ये कोई इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, इस सरफेस पर, इस इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए हमें कितनी कम से कम एनर्जी देनी पड़ेगी, उसी को हम बोलते हैं कार्य फलन या dehli urja। इसको बोलते हैं work function या threshold energy। यहाँ पर समझिए, हम बोल रहे हैं कि वह न्यूनतम ऊर्जा जो इलेक्ट्रॉन को धातु की सतह से मुक्त कराने के लिए आवश्यक हो, उसे उस धातु का कार्य फलन या dehli urja कहते हैं। इसे W या फाई से हम प्रदर्शित कर सकते हैं, ठीक है, या करते हैं। मैंने क्या बोला कि ये किसकी प्रॉपर्टी है, मेटल के बारे में है। आप ना इसको कितनी कम से कम एनर्जी प्रोवाइड करें ताकि ये इलेक्ट्रॉन इस सरफेस को छोड़ के चला जाए, तो उसके लिए हम बोलते हैं कि इसका जो कार्य फलन यानी work function होता है ना, कम से कम उसके बराबर आपको देना पड़ेगा। मतलब अगर हम इसको जो एनर्जी प्रोवाइड कर रहे हैं, जो एनर्जी प्रोवाइड कर रहे हैं, ये एनर्जी कम से कम यानी ई की वैल्यू जो होती है कम से कम फाई के बराबर होना चाहिए। मतलब ये दोनों बराबर होने चाहिए। लेकिन या फिर आप ऐसा भी बोल सकते हैं कि जो हम एनर्जी प्रोवाइड कर रहे हैं वो इससे थोड़ा ज़्यादा हो जाए, मतलब ज़्यादा हो जाए या कम से कम इसके बराबर हो जाए, तब जाके ये इलेक्ट्रॉन इस सरफेस को छोड़ने के लिए राज़ी हो जाएगा। और जो ये एनर्जी है, इसी एनर्जी को बोला जाता है threshold urja, threshold energy या dehli urja या karya falan। karya falan आखिर है क्या? हम वही बोल रहे हैं कि ये जो कम से कम वाली बात है ना, वो फाई के बराबर होना चाहिए। और फाई होता क्या, ये मेटल की प्रॉपर्टी होती है, कोई भी मेटल लीजिए उसकी प्रॉपर्टी के बारे में है। इतनी बात समझ में आ गई? तो आपको ये समझ में आ गया कि आखिर dehli urja या karya falan है क्या, इसको डिनोट किससे किया जाता है, फाई से। अगर इसके यूनिट की बात करें तो इसकी यूनिट इलेक्ट्रॉन वोल्ट या जूल होती है। जो work function होता है, कार्य फलन होता है, अगर हम फाई के यूनिट की बात करें तो यूनिट ये भी एक टाइप की, ये भी एक एनर्जी है ना, तो इसकी जो यूनिट होगी या तो आपकी जूल होगी या तो आपकी इलेक्ट्रॉन वोल्ट होगा, दोनों में से कोई एक होगा, उसको देखना पड़ेगा, ठीक है। तो फिलहाल ये तो समझ में आ गया। ज़रा अब हम बात कर लेते हैं थ्रेशोल्ड वेवलेंथ और थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी के बारे में, यानी कि देहली आवृत्ति और देहली तरंग दैर्ध्य है, इसके बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। हाँ जी, चलिए अब देखिए हम लोग देहली आवृत्ति यानी थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी के बारे में बात करेंगे। हम ये देखेंगे कि देहली आवृत्ति यानी threshold फ्रीक्वेंसी है क्या। अब देखिए यहीं पर हम इसी मेटल सरफेस की बात कर रहे हैं, इसी मेटल सरफेस की हम लोग बात कर रहे हैं, ठीक है। हम लोग ये कहते हैं कि जो इंसिडेंट रे है यानी आपतित विकिरण की वह न्यूनतम आवृत्ति, न्यूनतम आवृत्ति जो इलेक्ट्रॉन को धातु की सतह से मुक्त कराने के लिए आवश्यक हो, देहली आवृत्ति कहलाती है और इसे हम न्यू नॉट से प्रदर्शित करते हैं। इसको क्या बोलते हैं, न्यू नॉट। कहने का मतलब ये है कि हम यहाँ पर ये बोल सकते हैं कि जैसे एक कोई आप ना लाइट रे, कोई फोटोन इसके ऊपर गिर रहा है और इस फोटोन की जो मिनिमम फ्रीक्वेंसी है, मिनिमम फ्रीक्वेंसी, और इस मिनिमम फ्रीक्वेंसी से कोई भी इलेक्ट्रॉन, ये इलेक्ट्रॉन बाहर चला जाता है, तो जो ये मिनिमम फ्रीक्वेंसी है ना, मिनिमम फ्रीक्वेंसी यानी कि, अ, न्यूनतम आवृत्ति है, इसे ही हम बोलते हैं थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी यानी देहली आवृत्ति। जो न्यूनतम आवृत्ति होती है उसी को बोलते हैं, ठीक है। अब मेरी बात समझिए, मान लीजिए कोई इलेक्ट्रॉन, ये इलेक्ट्रॉन है, अगर इसको हम मिनिमम मतलब न्यू नॉट दे देते हैं तो ये निकल जाता है। लेकिन अगर मान लीजिए जो मैं ये फोटोन लेके आ रहा हूँ, ये लाइट रेज आ रही है, अगर इसकी आवृत्ति फ्रीक्वेंसी न्यू हो और ये आपका न्यू नॉट हो, अगर मैं आपसे बोलूं कि चलिए न्यू नॉट की वैल्यू ज़्यादा है, कहने का मतलब ये है कि ये किसके लिए है, ये जो इलेक्ट्रॉन निकलने वाला है ना, इसको दी जाने वाली कम से कम या मिनिमम, अ, फ्रीक्वेंसी वाली वो फोटोन है, है ना। अगर मान लीजिए कि आप एक एनर्जी प्रोवाइड कर रहे हैं, उसकी फ्रीक्वेंसी इससे कम हो जाए, इससे कम होने का क्या मतलब है कि जब इससे कम से कम इतना देंगे तो निकलेगा, लेकिन अगर इससे भी कम दे देंगे तो आपका इलेक्ट्रॉन यहाँ से निकलेगा नहीं। तो हम बोलेंगे कि इस केस में इलेक्ट्रॉन जो आपका है वो इजेक्ट नहीं करेगा। इजेक्ट नहीं करेगा मतलब नहीं निकलेगा। मेरी बात समझ में आ रही है? लेकिन अगर हम बोल दें यहीं पर कि जो आप, आप फोटोन दे रहे हो, मतलब जो ये लाइट रे आ रही है, इसकी जो फ्रिक्वेंसी है वो आपके थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी यानी कि देहली आवृत्ति से ज़्यादा हो, तभी जाके आपका इलेक्ट्रॉन इजेक्ट होगा। कहने का मतलब है कि आपका इलेक्ट्रॉन निकलेगा। ये बात सही है, लेकिन इसमें कभी नहीं होगा। मेरी बात समझ में आ रही है? तो इतनी चीज़ आप ध्यान रखिएगा। और यहाँ पर अब मेरी बात समझिए, अगर हम work function की बात करते हैं फाई, तो देखिए फाई, फाई क्या था, मिनिमम एनर्जी थी। और मिनिमम एनर्जी की बात करें तो यहाँ पर एच और ये न्यू नॉट आएगा। मतलब जब कार्य फलन वाले हिस्से की बात आएगी ना, तो कार्य फलन वाले हिस्से में जो आपकी फ्रीक्वेंसी होगी वो थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी यानी कि देहली आवृत्ति के बराबर होगी। मतलब मिनिमम की बात करेंगे, किसकी बात करेंगे, मिनिमम की बात करेंगे। कहानी समझ में आ रही है? तो इतनी बातें आप याद रखिएगा कि अगर हम, हमको आवृत्ति दे रखी है और ये आपका यहाँ पर क्या है, work function है, work function है, work function का मतलब कार्यफलन है या देहली ऊर्जा है, ठीक है। इतनी बातें आपको ध्यान रखनी है। इसके आगे एक और पॉइंट जो हमारा दे रखा है जिसको हम बोलते हैं थ्रेशोल्ड वेवलेंथ, अब उसके बारे में ज़रा हम लोग बात करेंगे। हाँ जी, देखिए अब हम लोग बात करेंगे देहली तरंग दैर्ध्य के बारे में। हम ये समझेंगे कि देहली तरंग दैर्ध्य आखिर होती क्या है, ठीक है। हम इस चीज़ के ऊपर चर्चा करेंगे। देखिए अगर यहाँ पर बात की जाए थ्रेशोल्ड वेवलेंथ के बारे में तो मेरी बात ध्यान से समझिएगा। अब बात होती है कि work function आपका बहुत कम होना चाहिए, मतलब मिनिमम work function की बात करते हैं। आपको पता है कि phi is equals to H C upon lambda होता है। अगर मुझे इसको मिनिमम लेके आना है तो इसका मतलब आपकी वेवलेंथ कैसी होनी चाहिए, वेवलेंथ जो है यानी कि तरंग दैर्ध्य है वो आपका मैक्सिमम होना चाहिए। अगर आप इसको मिनिमम लाना चाहते हैं तो इसको आपको मैक्सिमम लेके आना पड़ेगा। अब ज़रा मेरी बात यहाँ पर समझिएगा। हम लोग क्या करते हैं कि ये कोई मेटल है और हम ये जानना चाहते हैं कि इसको कितना अधिक से अधिक इसके, अ, मतलब कितना ये जो फोटोन है इस फोटोन के पास अधिक से अधिक कितनी वेवलेंथ होनी चाहिए जिससे ये इलेक्ट्रॉन इजेक्ट हो सके। तो जिसकी बात हम कर रहे हैं ना वो मेटल है, उस मेट, वो मेटल खुद बताएगा कि मेरे पास ना, मतलब मुझे जो दे रहे हो वेवलेंथ, अगर इससे कम दोगे या मेरी वेवलेंथ अधिक से अधिक इतनी है, अगर इससे मुझे कम दोगे तो इलेक्ट्रॉन निकलेगा। मेरी बात अभी समझ में आएगी कि मैं क्या बोलना चाहता हूँ। मैं आपसे ये बोल रहा हूँ कि आपतित विकिरण की वह अधिकतम तरंगदैर्ध्य, हम किसकी बात कर रहे हैं, अधिकतम तरंगदैर्ध्य की बात कर रहे हैं, जो इलेक्ट्रॉन को धातु की सतह से मुक्त कराने के लिए आवश्यक हो, उस धातु की देहली तरंगदैर्ध्य कहलाती है और इसे लैम्डा नॉट से प्रदर्शित करते हैं। मैंने बोला आपसे कि मुझे फाई मिनिमम चाहिए तो मुझे लैम्डा कैसा होना चाहिए, मैक्सिमम। अगर हम बात करते हैं फाई की तो यहाँ पर जो लैम्डा है ना, ये लैम्डा नॉट होता है। क्या होता है, लैम्डा नॉट। लैम्डा नॉट क्या है यहाँ पर कि ये थ्रेशोल्ड वेवलेंथ के बारे में बात हो रही है। कहने का क्या मतलब है कि ये जो आप लैम्डा नॉट देख रहे हैं ना, ये इस मेटल के लिए है। ये जो इलेक्ट्रॉन है, ये इलेक्ट्रॉन बोल रहा है कि मेरे को ना, मेरी, मेरी जो वेवलेंथ है वो अधिक से अधिक इतनी है। अगर आप मुझे, ये इलेक्ट्रॉन बोल रहा है कि अगर आप मुझे निकालना चाहते हैं तो आप जो एनर्जी दे रहे हैं ना, उसकी वेवलेंथ जो है, उसकी वेवलेंथ कम होनी चाहिए। किससे कम होनी चाहिए? आपकी ये जो मेटल है, मेटल जो चाहता है वेवलेंथ, उससे कम होनी चाहिए, मतलब ये ज़्यादा होना चाहिए, ये अधिक से अधिक होना चाहिए। अधिक से अधिक होने का मतलब जो आप लाइट दे रहे हैं ना, जो आप फोटोन इसके ऊपर गिरा रहे हैं, उसकी जो वेवलेंथ होनी चाहिए वो कम होनी चाहिए as compare to threshold wavelength. मेरी बात समझिएगा। अब यहाँ पर आपको यही बात ध्यान रखना है कि इसी वेवलेंथ यानी तरंगदैर्ध्य को बोला जाता है थ्रेशोल्ड वेवलेंथ या, अ, देहली तरंगदैर्ध्य। यहाँ पर आपकी जो वेवलेंथ होती है वो अधिकतम होती है, मैक्सिमम। जब उससे आप मिनिमम वेवलेंथ की आप एनर्जी प्रोवाइड करेंगे तब जाके आपका फोटोन इजेक्ट होगा, यानी कि बाहर निकलेगा। मेरी बात समझ में आ रही है? अगर सभी फॉर्मूलों को अब मिलाया जाए, अगर अब सबको मिलाया जाए तो आपने देखा यहाँ पर कि अगर हम कार्य फलन की बात कर रहे हैं, work function की बात कर रहे हैं, तो work function आपका मिनिमम होना चाहिए। और जो work function है ये किसी मेटल का होता है, किसका होता है, धातु का, मतलब जो आपने मेटल ले रखा उसका। अगर ये भी एक टाइप की एनर्जी है, अगर इससे आप ज़्यादा एनर्जी प्रोवाइड करते हैं तो आपका इलेक्ट्रॉन इजेक्ट होगा, नहीं दे पाएंगे तो नहीं होगा। ये ध्यान रखना है क्योंकि ये न्यूमेरिकल में भी काम में आएगा। अगर हम यहाँ पर फाई की बात करते हैं तो फाई इज इक्वल्स टू, अब यहाँ पर एक चीज़ देखिए, फाई को आप बोल सकते हैं मिनिमम एनर्जी, मतलब आप जो मिनिमम एनर्जी प्रोवाइड करेंगे वो इसके कार्यफलन के बराबर प्रोवाइड करेंगे। फाई या minimum energy is equals to आप लिखेंगे एच न्यू यहाँ पर, या फिर लिखेंगे H C upon lambda naught. मेरी बात समझिएगा, हम यहाँ पर मिनिमम एनर्जी की बात कर रहे हैं। किसकी बात कर रहे हैं? मिनिमम एनर्जी की बात कर रहे हैं। अगर मिनिमम एनर्जी की बात कर रहे हैं तो आपका, आपका, अ, फ्रीक्वेंसी यानी आवृत्ति कैसी होनी चाहिए? मिनिमम। लेकिन अगर वेवलेंथ की बात करें तो ये मैक्सिमम होना चाहिए, अधिकतम होना चाहिए। किसका? अधिकतम होना चाहिए। और ये अधिकतम होगा तो किसका होगा? मेटल सरफेस का होगा। यहाँ पर आप बोलेंगे कि ये क्या है, तो इसको बोलेंगे थ्रेशोल्ड, इसको बोलेंगे threshold, अ, फ्रीक्वेंसी, threshold फ्रीक्वेंसी यानी कि, अ, देहली, अ, आवृत्ति बोलेंगे। अगर इसको बा-, इसको बोला जाए तो इसको बोलेंगे आप threshold wavelength, threshold wavelength. ये आपको ध्यान रखना है। तो इतनी चीज़ें खैर आपको ध्यान रखनी है। और ये आपकी है कि दे, दी जाने वाली मिनिमम एनर्जी, ये आपका होता है कार्य फलन यानी कि work function. सब चीज़ें एक ही हैं, इसको आप अच्छे से ध्यान रखिएगा। देखिए न्यूमेरिकल के टाइम ये बड़ा काम में आएगा, ये बहुत काम में आएगा, इसे आप अच्छे तरीके से ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो देखिए हम अपनी बात यहीं पर ख़त्म करते हैं। आपको हम बता रहे थे थ्रेशोल्ड एनर्जी या work function, इसके बारे में। इसमें आपने देखा थ्रेशोल्ड वेवलेंथ देखा, threshold फ्रीक्वेंसी देखा, इन चीज़ों के बारे में आपने देखा है, ठीक है। तो चलिए हम अपनी बात यहीं पर ख़त्म करते हैं। आपसे नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलते हैं और आप सभी लोगों को धन्यवाद।